हाव रुफीक्स वान प्लस ट्री जीपीएस नोट टर्निंग ओन प्राब्लेम नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा केसे आप जो है अपने वान प्लास के डिवाइस में जी कर सकते अगर आपका जीपीएस ओन नहीं हो रहा है ठीक है तो आपको कैसे करके प्रॉल्म सॉल्फ करना होगा यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वालाओं वीडियो के सारां तक बने रही है सारे सार अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो होते हुए बैल आइकुन को क्लिक करें अगर आप आप आनलाइन पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है आप यहाँ पर ओन करके देखें अपने जीप से यह काम करते हैं तो जब जीपीएस ओन होगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा लेकिन अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो जीपीएस को आप यहाँ पर बन कीजिए बन कीजिए और देखें ठीक है उसके दोस्तों आप मोबाइल को भी रिस्टार्ट करके देख सकत है अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर इससे भी प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं हो रहा है तो आपको नेक्स्ट सॉल्फिशन पर जाना होगा ठीक है सबसे पहले आपको क्या करना है सेटिंग पर जाना है सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको स्कॉर्ल डाउन करना होगा और यहां पर शिस्टेम पर क्लिक कीजिये रिसेट ऊप्शिन पर जाहिए रिसेट वाइफ़ाय से ौपया değer मोबाईल यह ब्लू टूट हज पर क्लिक करके रिसेट मोबाईल पासवोर्ड भर दीजिये मुबाइल पासवोर्ट भरने के बाद आपको बेक करना है उसके बाद दुबारा से चेक करके देखना है अगर प्रॉल्म सॉर्फ हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो चलिए दोस्तों एपस एंड नोडिफिकिशन पर जाते हैं और यहां पर सी ओल एपस पर जाक तो यहां पर दोस्तों बहुत सारे लोकेशन का ओप्शन आ चुका है तो लोकेशन सर्वेस पर हमें जाना है स्टोरेज पर क्लिक करना है क्लियर स्टोरेज करके ओके कर देना है ओके करने के वार आपको बेक करना है उसके बार लोकेशन हिस्ट्री आपको मिलेगा ठीक है ए मेंन्ट आपको बेक करना है उसके बार मॉबाइल को रेश्टाट करके देखना है अगर प्रावल्लमंस तो ठीक है अगर नील落ते प्रावल्लम इसव मोज़ एक तो मोबाइल को सेफ मोड़्ट पे रिबूट करें उसके लिए पाउर बटन को प्रेशन कॉल करना है पाउर criterion इस्ट्रोल्डाउंट सी्स्टेम और उसके बाद आपको यहाँ पर जाना है सिस्टेम अपडेट पर और सौफर अप्डेट कर देना है तो फिर अपडेट करती ही आपका प्रॉबलम सौफ हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते हैं लेकिन इसके बाद भी by any chance problem solve नहीं होते तो आपको system पर दुबारा से जाना है backup and reset process आपको follow कर लेना है आप यहाँ पे जाए erase all data पर और erase all data पर क्लिक करके mobile password वगरा भरके आपको simply erase कर देना है सारे data erase करने के बार आप दुबारा से check करके देखे solve हो जाएगा आपका problem उमेद करते दोस्तों आपको यह वीडियो पसने होगा अगर वीडियो पसन आता है तो वीडियो को like करे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करके बेल आइकोन को क्लिक करे अगर आपको online पैसा कमाना आए तो description पर लिंक चेक आउट कर सकते हैं तो आज के लिए दोस्तों बस इतना है टेंक्स वाचिंग झाल मैं झाल मैंगा कर सकते हैं आए तो जचा आपको बढ़ना है वीडियो को कारा आपको को